साल था 1969, फाइव जाट रेजिमेंट के कुछ आफिसर्स अपनी बीवियों के साथ अमरित सर रेलवे स्टेशन पर अपने एक कलीग को विदाई देने पहुचे थे तभी कुछ मंचले लड़कों ने उन आर्मी आफिसर्स की बीवियों के साथ छेडखानी सुरू कर दी लेकिन जैसे ही उन्हें पकड़ने की कोसिस की गई वो भाग खड़े हुए और पास के ही एक सिनेमा हॉल में जा छिपे अब उतनी भीड में उन्हें पकड़ना बहुत ही मुस्किल था इसकी खबर मिलते ही अमरित सर आर्मी कैम्प के कमार्णिंग आफिसर करनल जोती मोहन से ने कुछ और आर्मी पर्सनल्स को वहाँ भेज दिया सारे मंचले पकड़े गए लेकिन हैरानी वाली बात ये थी कि उन मंचलों में से एक पंजाब के ततकालिन सीम प्रताब सिंग कैरों का बेटा था प्रताब सिंग कैरों पीम नहरू के करीबी थे इसलिए आर्मी ने उन लड़कों को पुलिस के हवाले न करके अपने कैम्प ले जाकर उनकी जम के खातिरदारी की लेकिन यहाँ अजीब बात ये थी कि इस घटना के बाद बीम नहरू ने प्रताप सिंग कैरों की जगह आर्मी चिफ जनरल धिमया से जवाब मांगा इस पर जनरल धिमया का जवाब था कि अगर हम अपनी औरतों की इज़त की हिफाज़त नहीं कर सकते तो आप हमसे देश की इज़त की हिफाज़त की उमीद कैसे कर सकते हैं